हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2024-25 के लिए आवेदन प्रारंभ हो गए हैं और आवेदन 23 अगस्त से प्रारंभ होकर के 18 सितंबर तक किए जाएंगे। तो इस फॉर्म को भरने में आ, कुछ लोगों को दिक्कतें आ रही थीं, जैसे कि हम स्कूल सर्टिफिकेट कैसे अपलोड करें और अपने फ़ोटो सिग्नेचर कैसे अपलोड करें। तो इन सब दिक्कतों से कैसे हम निपटेंगे, इसके लिए हमने ये वीडियो तैयार किया है ताकि आप आसानी से अपना फॉर्म भर सकें। तो सबसे पहले जैसे कि आपने अपना स्कूल सर्टिफिकेट प्रिंट आउट करा लिया होगा और स्कूल सर्टिफिकेट प्रिंट आउट कराने के बाद उसमें जो बच्चा जिसका आप फॉर्म भर रहे हैं क्लास सेवन में कितना परसेंटेज पाया था, परसेंटेज प्रतिशत प्राप्तांक जो है उसमें भरेंगे। और प्राप्तांक भरने के बाद प्रिंसिपल की सिग्नेचर, मोबाइल नंबर और स्कूल की मुहर उसमें लगवाना अनिवार्य है। तो इतना सब करने के बाद आखिरी में आपको उसमें दिनांक और बच्चे का सिग्नेचर आपको कराना है, जिस बच्चे का फॉर्म आप भर रहे हैं। तो ये सब करने के बाद आपका जो है स्कूल सर्टिफिकेट कंप्लीट हो गया है। अब इसे आपको अपलोड करना है। तो अपलोड करने से पहले स्कूल सर्टिफिकेट की एक फ़ोटो आप मोबाइल में खींच लेंगे और फ़ोटो खींचने के बाद उसे किसी भी इमेज कंप्रेसर ऐप से कंप्रेस कर लेंगे। और उसकी साइज़ क्या होनी चाहिए, जो भी आप कंप्रेस करेंगे उसकी साइज़ आपको 90 के बी से लेकर के 150 के बी तक की रखनी है। अगर 90 के बी से कम है तो भी वो अपलोड नहीं हो पाएगी और 150 के बी से ज़्यादा है तो भी अपलोड नहीं हो पाएगी। इनके बीच में आप कुछ भी रख सकते हैं। तो कोई भी आप image compressor app play store पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद जो है उससे आप इमेज को कंप्रेस कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं प्रक्रिया पर। तो प्रक्रिया में सबसे पहले आपने साइट पर लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद आपको इस तरीके से एक इंटरफेस दिखता है, उसमें अप्लाई का बटन दिखता है। अप्लाई ओपन करने के बाद आप जो है स्टेप थ्री में पहुंच जाते हैं, जहां पे आपको स्कूल सर्टिफिकेट अपलोड करना है। थ्री ए सेक्शन में दिया हुआ है स्कूल सर्टिफिकेट, तो यह अनिवार्य है और ये अपलोड करने के बाद ही आप आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे स्कूल सर्टिफिकेट पे तो एक इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा सामने और वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपके स्कूल सर्टिफिकेट में ऊपर लिखा होगा, जो चार कैपिटल लेटर्स में लिखे होते हैं, उसके बाद जो है आठ अंकों का एक संख्या रहती है, जैसे एन आर जी एस करके one two three four five six seven eight, ऐसे आपको जो है संख्या मिली रहेगी। इसे आपको भर देना है, यानी आपने रजिस्ट्रेशन नंबर अपना फीड कर दिया। इसके बाद जो है बटन होता है, उसके जस्ट नीचे क्लिक here लिखा होता है और प्रोसीड का बटन है। प्रोसीड के बटन को क्लिक करते ही एक नया इंटरफेस खुल जाता है और उसमें आपको दिखाई पड़ेगा का चूज़ फाइल का ऑप्शन। तो चूज़ फाइल में आपको वही फ़ोटो अपलोड करनी है जो आपने स्कूल सर्टिफिकेट का कंप्रेस करके मोबाइल में रखा हुआ है। तो जब उसे आप चूज़ करेंगे, गैलरी में आपके सेव होगा, तो किस जगह पर सेव है, यानी कि आपने अगर इमेज कंप्रेसर ऐप से उसे कंप्रेस किया है तो एक अलग फोल्डर ऑटोमेटिक बन गया होगा मोबाइल में। कंप्रेसर ऐप, जो भी ऐप का नाम है उस ऐप के नाम से बन जाता है। तो वहाँ से आप इस फ़ोटो को चूज़ करेंगे और चूज़ करने के बाद ऑटोमेटिक वो वहाँ पर दिखेगा, उसका जेपीजी क्रमांक दिखेगा, कौन सी इमेज नंबर है वो दिखाई पड़ेगा। फाइल चूज़ कर लेने के बाद सेव एंड कंटिन्यू का बटन दिखता है। सेव और कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद सर्टिफिकेट आपको दिखाई पड़ने लगेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस तरीके से सर्टिफिकेट दिखेगा। और यदि आपको सर्टिफिकेट सही सही दिख रहा है, साफ़ सुथरा है, यानी कि आप उसे अच्छी तरह से देख पा रहे हैं, तब आप सबमिट का बटन दबाएंगे। अगर सर्टिफिकेट आपको धुंधला दिख रहा है, यदि आपने फ़ोटो अच्छे से ना खींची हो या उसे कंप्रेस करने में गलती हो गई हो, क्लियर नहीं आ रहा हो, तो आप बैक बटन दबा करके फिर से ये प्रक्रिया दोहरा सकते हैं। और यदि आपको फ़ोटो क्लियर दिख रही है तो आप क्या करेंगे, सबमिट कर देंगे। और सबमिट करने के बाद क्या हो जाएगा, ये आपका काम कंप्लीट हो जाएगा और आपकी जो स्कूल सर्टिफिकेट है वो अपलोड हो गई। स्कूल सर्टिफिकेट अपलोड होने के बाद इनकम सर्टिफिकेट की बारी आती है और उसमें भी सेम प्रक्रिया आपको दोहरानी है। यहाँ भी आपको जो है इमेज की साइज़ क्या रखनी होगी, 90 के बी से 150 के बी तक ही रखनी होगी और इससे ज़्यादा या कम होने पर वो आपका अपलोड नहीं हो पाएगा। और दूसरी बात, जैसे कि आप चाहें कि हमने स्कूल सर्टिफिकेट अपलोड कर दिया, अब बच्चे का सिग्नेचर और फ़ोटो अपलोड कर दें और हम इनकम सर्टिफिकेट बाद में अपलोड करेंगे, तो ये प्रक्रिया नहीं हो सकती। यानी कि आप क्रम से ही चल पाएंगे, स्किप करके आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से इनकम सर्टिफिकेट, आय प्रमाण पत्र जो है बच्चे का, उसे भी आप रिसाइज कर लेंगे 90 के बी से 150 के बी के बीच में। कंप्रेस करने के बाद उसे भी इसी प्रक्रिया के द्वारा क्या करेंगे, अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद आएगी फ़ोटो की बारी, यानी बच्चे का फ़ोटो आपके पास होना चाहिए मोबाइल में। अगर आपने जो है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो नहीं लिया हुआ है तो बच्चे का लाइव फ़ोटो खींच सकते हैं मोबाइल में और खींचने के बाद उसे फिर से कंप्रेस करना है। और फ़ोटो कंप्रेस की साइज़ जो होनी चाहिए कंप्रेस्ड फ़ोटो की, वो 10 के से 30 के के बीच में होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा कंप्रेस कर देने पर अगर वो 10 के से कम आ जा रही है तो आपको जो है फ़ोटो अपलोड नहीं करनी है या साइट उसे खुद ही नहीं लेगा। आप अपलोड करेंगे, वो अपलोड होगी ही नहीं और इस तरीके का मैसेज दिखेगा कि आपकी जो है फ़ोटो 10 के से कम है। ठीक है? तो आप क्या करेंगे, फिर से उसे कंप्रेस करेंगे और इस बार बढ़ा लेंगे। यानी आपने 10 के से कम की साइज़ रखी है तो अब उसे बढ़ा करके 10 के से 30 के के बीच में ले आना है। तो इसके बाद फिर आप फ़ोटो वाले ऑप्शन पे जाएंगे जहां आपको फ़ोटो अपलोड करना है। क्लिक करते ही फिर से इंटरफेस खुलेगा, आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। इसके बाद जो है प्रोसीड करना है। प्रोसीड करने के बाद फिर से आपको चूज़ फाइल का ऑप्शन आएगा और चूज़ फाइल के ऑप्शन में फिर जाके आपको कंप्रेस्ड फ़ोटो जो आपने 10 के से 30 के के बीच में बनाई है उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद फ़ोटो आपको दिखने लगेगी कि वो फ़ोटो सही सही दिख रही है। अगर सही दिख रही है तो उसे आप सबमिट करके आगे बढ़ सकते हैं और अगर सही नहीं दिख रही है तो आप बैक करके फिर से इस प्रोसेस को एक बार दोहरा सकते हैं। इसी तरीके से सिग्नेचर भी आप करेंगे और सिग्नेचर बच्चे का कॉपी पे वाइट पेज पे करा करके फ़ोटो खींच लेंगे और फिर उसी ऐप से उसे क्या करेंगे, कंप्रेस कर लेंगे। और सिग्नेचर को भी आपको कंप्रेस करना है, 10 के से 30 के के बीच में ही कंप्रेस करके रख लेना है। पहले आप रख लेंगे, उसके बाद फिर से साइट पे जाएंगे, फिर से आप स्टेप थ्री में पहुंचेंगे और सिग्नेचर वाले ऑप्शन को चूज़ करेंगे और जो है रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और फिर प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद फिर से आपको फ़ोटो सिग्नेचर वाला जो इमेज है वो चूज़ करने के लिए ऑप्शन आएगा। तो ऑप्शन को खोल करके आप क्या करेंगे, ऑप्शन टच करेंगे और फ़ोटो जो सिग्नेचर की फ़ोटो आपने ली है वो अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद फिर सबमिट या बैक का बटन आप जो भी इच्छा हो आपकी, यानी कि सबमिट कब करेंगे, जब आपकी फ़ोटो सिग्नेचर की फ़ोटो साफ़ सुथरी दिख रही हो, क्लियर दिख रही हो। अगर क्लियर नहीं है तो आप बैक करके फिर से प्रोसेस को दोहराएंगे। तो इस तरीके से आपका जो है आय प्रमाण पत्र, इसके बाद फ़ोटो, इसके बाद सिग्नेचर, ये तीन चीज़ें अपलोड हो जाने के बाद फिर जाति प्रमाण पत्र का जो है ऑप्शन आएगा। जाति प्रमाण पत्र जो है उन्हीं बच्चों को लगाना है जो एस सी, एस टी या ओ बी सी कास्ट के हैं। जो जनरल कास्ट के हैं उनके लिए इसकी आवश्यकता नहीं है। तो ये जो है ऐच्छिक है, अनिवार्य नहीं है। अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप ना लगाएं, तो आप जनरल कैटेगरी में एग्ज़ाम देंगे। ठीक है।
तो इस तरीके से स्कूल सर्टिफिकेट, इसके बाद आय प्रमाण पत्र, बच्चे की फ़ोटो, सिग्नेचर और जाति प्रमाण पत्र, ये सब अपलोड कर लेने के बाद आपके चार स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद जो लास्ट स्टेप है वो है फाइनल सबमिट का। और जैसे ही आप फाइनल सबमिट का पर क्लिक करेंगे तो आपको आपका इस तरीके से पूरा फॉर्म भरा हुआ दिखाई पड़ने लगेगा। और जब भरे हुए फॉर्म को आप देख लेंगे कोई त्रुटि है, है या नहीं, अगर कोई त्रुटि है तो उसे आप नोट कर लेंगे, इन फ्यूचर उसमें करेक्शन का भी ऑप्शन आएगा। अगर कोई भी त्रुटि नहीं है तो आप इस फ़ोटो को प्रिंट आउट ले सकते हैं। प्रिंट का ऑप्शन इसमें दिख रहा है, प्रिंट लेकर के एक पीडीएफ फाइल आ जाएगी और जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपके लगे हैं सारे इसमें प्रिंट आउट हो जाएंगे। अगर आप प्रिंट नहीं कर पा रहे हैं तो आप क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट लेकर के मोबाइल में सेव कर लें और जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो उसका यूज़ आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये आपका फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस क्लियर हो जाएगा। और यदि आपको कोई समस्या आ रही हो तो आप मैसेज में, चैट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं। जब भी मुझे समय मिलेगा मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। आशा है कि आप सभी को ये प्रोसेस अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।